नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Industrial Solutions में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो के अंदर फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं MCB के सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट की Factor की, जो कि है Icn। हर एक MCB के ऊपर फ्रेंड उसकी Icn रेटिंग होती है और इसी रेटिंग के ऊपर फ्रेंड डिपेंड करता है जो भी आप MCB लेते हो उसकी कॉस्ट। कई बार आपने देखा होगा, मान लीजिए 40 एम्पियर की MCB है, डिफरेंट कंपनीज ने बनाई है, लेकिन उनकी कॉस्ट अलग-अलग होती है। या फिर कोई सेम कंपनी ने भी अगर 40 एम्पियर की MCB बनाई है उसकी भी कॉस्ट अलग-अलग हो सक-, हो सकती है। वो किस पे डिपेंड करती है फ्रेंड? Icn रेटिंग के ऊपर। तो चलिए फ्रेंड, आज इसी के ऊपर हम डिटेल में बात करने वाले हैं, ये Icn होता क्या है एक MCB के ऊपर और किस तरह की प्रोटेक्शन हमें प्रोवाइड कराता है। इससे पहले मैं बताना चाहूँगा फ्रेंड्स, अगर MCB के ऊपर आपको पूरी डिटेल वीडियो चाहिए जिसके ऊपर उसकी नेम प्लेट की सारी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए, तो वो वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दी है, आप उसे भी देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो के अंदर मैं केवल बताने वाला हूँ आपको Icn की Factor जो कि एक MCB के ऊपर दिया जाता है। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ Icn का फॉर्मूला क्या, उसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो सबसे पहले आप एक MCB को देखिए, ये MCB मेरे पास है, इसके ऊपर ये 600 लिखा हुआ है फ्रेंड, सॉरी 6000। तो ये क्या दिखा रहा है आपका 6000 एम्पियर। इसी को हम बोलते हैं Icn। इस पे लिखा नहीं है लेकिन ये बॉक्स जो बना हुआ है यही आपका होता है Icn। तो Icn क्या है friend? Rated ultimate short circuit breaking current capacity. इसको समझाने से पहले मैं आपको थोड़ा MCB के बारे में हल्का सा बताता हूं। फ्रेंड जो MCB होती हैं, हर एक MCB के ऊपर दो टाइप की प्रोटेक्शन होती हैं। पहली होती है आपकी ओवरलोड प्रोटेक्शन, दूसरी होती है आपकी short circuit, short circuit protection. इसका मतलब हर एक MCB के अंदर दो tripping concept होंगे। एक जब MCB ट्रिप करेगी ओवरलोड होगा, दूसरा MCB ट्रिप करती है जब शॉर्ट सर्किट होगा। जब भी फ्रेंड ओवरलोड होता है ना, तो थर्मल कॉन्सेप्ट यूज होता है ट्रिपिंग के लिए। कौन सा वाला? Thermal concept. और जब भी शॉर्ट सर्किट की कंडीशन आती है उस कंडीशन में आपका कॉन्सेप्ट यूज होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक कॉन्सेप्ट शॉर्ट सर्किट के अंदर। ये तो बात हो गई MCB की प्रोटेक्शन की। दो टाइप की प्रोटेक्शन हो गई, ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट। फ्रेंड ओवरलोड के केस जो होता है, मान लीजिए कोई 63 एम्पियर की MCB है, MCB है कितने की? C sixty three. Overload condition का होगी जब 70 एम्पियर के आसपास करंट चले जाएगा, तो वो कुछ टाइम इंटरवल के बाद 2, 4 या फिर 10 सेकंड के बाद ट्रिप कर जाएगी। वो टाइम उसका डिपेंड करेगा उसकी Energy Class पे, जो सी है। ये बी भी हो सकता है, ए भी हो सकता है, डी हो सकता है, के हो सकता है। लेकिन फ्रेंड जब शॉर्ट सर्किट होता है उस कंडीशन में जो करंट होता है वो बहुत बहुत ज़्यादा हाई होता है। अगर मैं उसकी रेंज बताऊं ना, वो फाइव के, मतलब कि पाँच हज़ार एम्पियर हो सकता है, किसी किसी केस में दस हज़ार एम्पियर तक पहुंच जाता है शॉर्ट सर्किट के अंदर करंट। किसी किसी केस में फ्रेंड मैक्सिमम पच्चीस हज़ार एम्पियर तक भी हमारा करंट पहुंच जाता है शॉर्ट सर्किट के केस में। अब जैसे मैंने आपको छः हज़ार दिखाया था, कुछ कुछ MCB के ऊपर फ्रेंड इस तरह से लिखा होता है। वो MCB मेरे पास नहीं है, पर मैं एक इमेज के थ्रू आपको दिखाता हूँ। ये देखिए दस हज़ार बटे तीन, सी तीस तो उसकी ओवरलोड दिखा रहा है, ये दिखा रहा है नीचे वाला दस हज़ार बटे तीन उसकी शॉर्ट सर्किट स्ट्रेंथ। अब इस तरह से दस हज़ार बटे तीन लिखा हुआ है फ्रेंड। अब इसमें जो टेन थाउजेंड है ये होता है आपका ICN, ultimate short circuit breaking current capacity, और थ्री होता है आपका energy limiting class, energy limiting class. काफी लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, एक क्लास मैंने ये भी बताया है सी, जो कि ए भी हो सकता है बी हो सकता है, ये भी एक तरह से क्लास ही है। तो स्टार्ट में मैंने बताया था दो तरह की प्रोटेक्शन है MCB के अंदर, एक ओवरलोड एक शॉर्ट सर्किट। तो ये जो सी है पहले वाला, ये आपका होगा, जो ये सी है ओवरलोड की क्लास, और जो ये थ्री है ये शॉर्ट सर्किट की क्लास को डिफाइन करता है, एनर्जी लिमिटिंग क्लास, और ये होता है Icn. अब उसके फुल फॉर्म से इसकी हम डेफिनेशन में आपको समझाता हूँ। Maximum fault current a circuit breaker can successfully interrupt without being damage. मतलब कि जैसे ही आपका कोई शॉर्ट सर्किट हुआ, शॉर्ट सर्किट का होता है फ्रेंड जो आपके तीन फेस होते हैं, मान के चलिए MCB है और जो आपके ऊपर से तीन फेस आ रहे हैं आर वाई बी, नीचे तीन फेस जा रहे हैं, ये आपका MCB हो गई। ये जब तीनों फेस आपस में मिल जाए, या फिर कोई दो फेस मिल जाए, या फिर एक सिंगल फेस ग्राउंड से मिल जाए, ट्रिपल एल फॉल्ट या फिर डबल एल फॉल्ट हो जाए, जब ऐसी कंडीशन आती है उस कंडीशन में आपका शॉर्ट सर्किट कहलाता है। तो जैसे ही शॉर्ट सर्किट होता है ना फ्रेंड, तो करंट बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है। अब हमारी MCB ये जो थी 6000 की शॉर्ट सर्किट इस पर स्ट्रेंथ है, तो ये MCB क्या करेगी, 6000 है, इसका Icn कितना होगा, maximum Icn that is 6000। तो इस 6000 एम्पियर तक के शॉर्ट सर्किट शॉर्ट सर्किट करंट को झेल सकती है। जैसे ही इससे ऊपर करंट अगर निकल गया, मान लीजिए टेन के निकल गया, तो क्या होगा फ्रेंड, ये हमारी जो MCB है डैमेज हो जाएगी, इसके जो कॉन्टैक्ट्स हैं ये ये बर्न आउट हो जाएंगे। और क्या कंडीशन बनती है कई के केस में, जब उसकी रेटिंग से ऊपर करंट निकल चुका है तो यहाँ पे एक आर्क जनरेट हो जाता है। उस कंडीशन में अगर ये ट्रिप भी हो जाएगी ना तो भी यहाँ से करंट आपका आगे निकल जाएगा, ऐसी कंडीशन आ जाती है और ये MCB आपकी डैमेज हो जाती है। मतलब कि Icn आपकी दिखा रहा है, शो कर रहा है maximum short circuit breaking current capacity. किसी किसी केस में दस हज़ार होती है, उसमें क्या होगा, दस हज़ार एम्पियर तक विद स्टैंड कर सकता है, मतलब ये ट्रिप हो जाएगा और आपके प्रोडक्ट को, इक्विपमेंट को सेव कर लेगा। लेकिन अगर दस हज़ार से ऊपर हो गया, उस कंडीशन में सर्किट ब्रेकर अगर ट्रिप भी हो जाएगा फ्रेंड, मतलब MCB ट्रिप भी हो जाएगी, तो भी वो डैमेज हो जाएगी, उसके जो टर्मिनल है वो बर्न आउट हो जाते हैं।
ये होता है पूरा Icn का कॉन्सेप्ट। इसी पे उसकी कॉस्ट डिपेंड करती है फ्रेंड। अगर सिक्स थाउजेंड है, जैसे कि मेरी MCB पे सिक्स थाउजेंड है, कोई MCB सेम कंपनी की अगर दस हज़ार है, लोड सेम रहेगा सी दस, आपको लगेगा लोड सेम है इसकी कॉस्ट कम है, लेकिन उसकी Icn ज़्यादा है, मतलब ये शॉर्ट सर्किट केस में आपको ज़्यादा एम्पियर तक प्रोटेक्ट कर सकती है। अगर मैं बात करूं इसकी, तो ये भी एक क्लास है, एनर्जी लिमिटिंग क्लास। ये हो सकती है आपकी थ्री, टू या वन के फॉर्म में। ये भी आपको सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी डिफाइन करता है। थ्री के केस में वन होगा तो हाईली सेंसिटिव हो जाएगा, मतलब जैसे ही आपका कोई करंट शॉर्ट सर्किट होगा उस कंडीशन मिली सेकेंड्स में, बहुत कम मिली सेकेंड्स में ये ट्रिप करा देगा। लेकिन घर के लिए और इंडस्ट्रीज के लिए जो हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो क्लास थ्री की MCB यूज़ करते हैं। और ये एक और चीज़ फ्रेंड डिफाइन करता है एनर्जी। जब भी आपका शॉर्ट सर्किट होगा तो एनर्जी रिलीज होती है, तो जल्दी से जल्दी ये ट्रिप करा दे ताकि जो आपकी एनर्जी है वो एनर्जी रिलीज कम हो सके। उससे क्या फ़ायदा होगा फ्रेंड, आपकी MCB तो प्रोटेक्ट रहेगी, अदर आपकी इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट भी प्रोटेक्टेड रहते हैं, क्योंकि उस स्विचिंग की केस को रिड्यूस कर देता है ताकि एनर्जी, एनर्जी कम करके इस तरह से वो इलेक्ट्रिकल डिवाइस को ही प्रोटेक्ट करता है। ये पूरा कॉन्सेप्ट है फ्रेंड Icn का। अगर आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया तो वीडियो को लाइक कीजिए फ्रेंड्स, ज़्यादा से वीडियो को शेयर कीजिए। इसके बाद भी अगर आपका कोई डाउट बचता है तो कमेंट सेक्शन आप मुझे बताइए, मैं आपका डाउट दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.